हेलो दोस्तों, मैं Sanjay Kumar एसपी चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम लेकर आए हैं भौतिक विज्ञान। इसके तहत विभिन्न प्रकार के मापन इकाइयों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो आइए अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। मूल भौतिक राशियों की संख्या कितनी होती है? तो सात होती है। मूल भौतिक राशियाँ किन्हें कहते हैं? वे मात्रक जो एक दूसरे से पूर्णतः स्वतंत्र हो तथा जो किसी अन्य मात्रक की सहायता से प्राप्त नहीं किए जा सकते हैं, मूल मात्रक कहलाते हैं। इन मूल मात्रकों की संख्या सात है। कौन कौन सी है? तो लंबाई, समय, ताप, द्रव्यमान, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता, पदार्थ की मात्रा है। ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? तो ल्यूमेन स्टेरेडियन है। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः गुणे दस के पावर बारह किलोमीटर। वायुमंडल में ओजोन परत की मोटाई मापने के लिए किस मात्रा का प्रयोग किया जाता है? तो डॉब्सन का। वायुमंडलीय दाब मापने का मात्रक क्या होती है? बार। शक्ति, शक्ति का मात्रक वाट होता है। कार्य तथा ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। एम के एस प्रणाली में त्वरण का मात्रक क्या है? एम के एस प्रणाली में त्वरण का मात्रक क्या है? तो मीटर प्रति सेकेंड। हम मूल भौतिक राशियाँ एवं उनके मात्रक एवं उनके प्रतीक के बारे में देखते हैं अब। तो लंबाई का मात्रक मीटर होता है और इसे एम से प्रदर्शित करते हैं। द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम होता है और इसे केजी से प्रदर्शित करते हैं। समय का मात्रक सेकेंड होता है और इसे एस से प्रदर्शित करते हैं। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है और इसे ए से प्रदर्शित करते हैं। ताप का मात्रक केल्विन होता है और इसे के से प्रदर्शित करते हैं। पदार्थ की मात्रा, इसका मात्रक मोल होता है और इसे स्मॉल एम ओ एल से प्रदर्शित करते हैं। ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला होता है और इसे सी डी से प्रदर्शित करते हैं। एक किलोग्राम सेंटीमीटर, एक किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर दाब किसके समतुल्य होता है? तो एक बार के समतुल्य होता है। एक पिकोग्राम कितने ग्राम के बराबर होता है? तो दोस्तों दस के पावर माइनस बारह ग्राम के बराबर होता है।
पास्कल किस राशि का मात्रक है? तो यह दाब का मात्रक है। बल बल का मात्रक क्या होता है? तो न्यूटन होता है बल का मात्रक। आवेग का मात्रक क्या है? Newton second. पार्सेक दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है। एक पार्सेक तीन दशमलव दो छः दो प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। एंगस्ट्राम द्वारा क्या मापा जाता है? तो एंगस्ट्राम के द्वारा हम लोग तरंग दैर्ध्य को मापते हैं। एक अश्व शक्ति कितने वाट के बराबर होता है? तो सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? तो दस के पावर माइनस छः मीटर या कह लें दस के पावर माइनस चार सेंटीमीटर या कहें दस के पावर माइनस तीन मिलीमीटर। रेडियन एवं स्टेरेडियन किस प्रकार के मात्रक हैं? तो इन्हें पूरक मात्रक कहा जाता है। क्यूसेक में क्या मापा जाता है? तो जल का बहाव। दुग्ध उत्पादों में वसा की मात्रा मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो ब्यूटिरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो लक्स मीटर का प्रयोग किया जाता है। समतल कोण एवं घन कोण किस प्रकार की राशियाँ हैं? तो ये भी पूरक राशियाँ हैं। हृदय की ध्वनि सुनने के लिए किस प्रकार का यंत्र प्रयोग किया जाता है? तो स्टेथोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। चालक में विद्युत प्रतिरोधकता का मात्रक ओम मीटर होता है। दूर की वस्तुओं को देखने के लिए बाइनोक्यूलर दूरबीन का प्रयोग किया जाता है। पृथ्वी के गुरुत्व एवं चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण ही चंद्रमा निश्चित कक्षा में पृथ्वी की परिक्रमा करता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें एवं चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. नमस्कार।